दुनिया भर में कई सारे स्पोर्ट्स इवेंट होते हैं या फिर आप इन्हें स्पोर्ट्स लीग भी बोल सकते हैं, जैसे बास्केटबॉल के लिए एनबीए और फुटबॉल के लिए बुंदेसलीगा और वहीं टी ट्वेंटी क्रिकेट के लिए IPL. लेकिन IPL यहाँ पर इकलौता क्रिकेट टी ट्वेंटी लीग नहीं है, यहाँ पर पाकिस्तान के पास भी अपना पीएसएल है और वहीं बांग्लादेश के पास अपना बीपीएल। ये जो लिस्ट है इसमें आप देख सकते हैं कि कैसे कई सारी कंट्रीज अपने यहाँ पर टी ट्वेंटी लीग करवाती हैं। अगर कंपेयर करें यहाँ पर तो IPL दूसरे देशों के मुकाबले सबसे बड़ा टी ट्वेंटी क्रिकेट लीग है। वहीं अगर हम अब कंपेयर करें ग्लोबली तो एनबीए के ब्रॉडकास्टिंग राइट खरीदे जाते हैं 2.1 मिलियन डॉलर पर, तो वहीं बुंदेसलीगा के राइट्स खरीदे जाते हैं 3.9 मिलियन डॉलर पर। तो वहीं अगर हम IPL को कंपेयर करें तो ये काफ़ी ज़्यादा आगे जा चुका है इन सबसे, जिसके राइट्स खरीदे जाते हैं 8.9 मिलियन डॉलर पर। अब अगर बात करें IPL की ब्रांड वैल्यू की तो वो है 4.6 बिलियन डॉलर, इंडियन करेंसी में मतलब है 33,900 करोड़ रुपए। अगर आप देखो यहाँ पर तो IPL में काफ़ी सारा पैसा इन्वॉल्व है, इसका मतलब इसका एक Business Model भी है। हम इस वीडियो में वही जानेंगे कैसे IPL का Business Model वर्क करता है, कैसे टीमें पैसा कमाती हैं। IPL को 2007 में बीसीसीआई के द्वारा स्टैब्लिश किया गया था। बीसीसीआई वर्ल्ड का सबसे रिचेस्ट क्रिकेट बोर्ड है। अगर आप 2008 को छोड़ दें तो 2009 के बाद से IPL ने यहाँ पर ट्रिमेंडस ग्रोथ दिखाई है और 2020 कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण इंडिया में भले ये ऑर्गेनाइज नहीं हुआ था, लेकिन यूएई में इसको ऑर्गेनाइज कराया गया था। IPL में काफी ज्यादा पैसा इन्वॉल्व होता है, चाहे वो पैसा टाइटल sponsorship से आए या फिर ब्रॉडकास्टिंग राइट से। सारी डील जो होती है वो मल्टी मिलियन डॉलर की डील होती है और ये पैसा जाता है अब सीधा बीसीसीआई के पास और इस पैसे से बीसीसीआई हर मैच ऑर्गेनाइज करता है और टीम प्लेयर्स की फीस भी इसी पैसे से देता है। IPL के बिजनेस रेवेन्यू को हम जरूर जानेंगे, लेकिन उससे पहले हम ये देख लेते हैं कि अगर कोई भी टीम IPL जीतती है तो उसे कितना प्राइज मनी मिलता है, जिसे हम इसे बाद में कंपेयर करके देख सकते हैं IPL के बिजनेस रेवेन्यू से। एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अगर कोई भी टीम IPL जीतती है तो उसे लगभग 20 करोड़ रुपए तक का इनाम मिलता है और जो टीम दूसरे नंबर पर आती है उसे मिलता है लगभग 13 करोड़ रुपए और जो टीम तीसरे नंबर पर आती है उसे मिलते हैं 7 करोड़ रुपए और चौथे नंबर पर आने वाले को मिलते हैं 6.5 करोड़ रुपए। इसके अलावा भी IPL में कई सारे अवार्ड्स और प्राइजेस दिए जाते हैं, जैसे कि पर्पल कैप अवार्ड और ऑरेंज कैप अवार्ड। अगर कोई भी player purple cap award, orange cap award जीतता है तो उसे लगभग 10 से 15 लाख रुपए दिए जाते हैं। आप इस लिस्ट में देख सकते हो कि किसी भी प्लेयर को कितना प्राइज मनी मिलता है किसी भी एक अवार्ड के लिए। अगर आप IPL के प्राइस को कंपेयर करके देखोगे तो जहां 2008 में प्राइस 4.8 करोड़ रुपए था, वहीं 2021 में बढ़कर 20 करोड़ रुपए हो चुका था। IPL का बिजनेस रेवेन्यू तीन पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है। पहला सेंट्रल रेवेन्यू जो कि है 70%, दूसरा है एड और प्रमोशनल रेवेन्यू जो कि है 20%, तीसरा है लोकल रेवेन्यू जो कि है 10%। सबसे पहले बात कर लेते हैं बड़े पार्ट की जो कि है सेंट्रल रेवेन्यू। IPL के सेंट्रल रेवेन्यू को भी आपको दो पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा। पहला आता है मीडिया और ब्रॉडकास्टिंग राइट, दूसरा आता है टाइटल sponsorship. बात कर लेते हैं पहले मीडिया राइट्स की। ब्रॉडकास्टिंग राइट सबसे बड़ा रेवेन्यू सोर्स है IPL में। 40 से पैंतालीस हजार रुपए ऐसा कहा जा रहा है कि मीडिया राइट्स बिक चुके हैं, जो कि इक्विवेलेंट होता है 5 बिलियन डॉलर के। इन ब्रॉडकास्टिंग राइट को खरीदने के लिए बिडिंग रखी जाती है, जिसमें बड़े बड़े ब्रांड्स आपस में बिडिंग करते हैं इन ब्रॉडकास्टिंग राइट के लिए, जैसे कि Reliance, Sony, Walt Disney, Star Group. और इस साल भी स्टार ग्रुप ने ब्रॉडकास्टिंग राइट अपने पास ही रखे हैं। मीडिया राइट्स किसी भी IPL team के लिए एक इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ रेवेन्यू है। कुछ टीमों के लिए 60% होता है उनके टोटल रेवेन्यू का। बीसीसीआई मीडिया राइट्स और ब्रॉडकास्टिंग राइट चैनल को सेल करके जो भी रेवेन्यू अर्न करता है उसमें से अपना शेयर कट करके बाकी की IPL टीमों में डिस्ट्रीब्यूट कर देता है। सोनी एंटरटेनमेंट और स्टार इंडिया दो ऐसे ब्रॉडकास्टर हैं जिन्होंने अलग अलग सीजन में IPL की ब्रॉडकास्टिंग राइट को खरीदा है। 2008 से 2017 तक सोनी एंटरटेनमेंट ने इन मीडिया राइट्स को 8,200 करोड़ रुपए में खरीदा था, यानी लगभग एक सीजन का 820 करोड़ रुपए। और साल 2018 से 22 तक स्टार इंडिया ने इन मीडिया राइट्स को सोलह हजार तीन सौ करोड़ रुपए में परचेज किया था। आपने देखा होगा कि IPL के नेम से पहले किसी न किसी ब्रांड का नेम ज़रूर ऐड होता है, जैसे डीएलएफ IPL, वीवो IPL और अब TataIPL. अब इन ब्रांड्स का नेम इसलिए ऐड होता है क्योंकि ये सभी IPL के टाइटल स्पॉन्सर रह चुके हैं और ये सभी ब्रांड्स एक बड़ा अमाउंट पे करते हैं केवल अपना ब्रांड नेम लगाने के लिए। वीवो ने साल 2018 में पाँच सीजन के लिए 2100 करोड़ रुपए की काफ़ी बड़ी रकम दी थी, जिसमें से बीसीसीआई ने 50 परसेंट शेयर अपने पास रखा था और बाकी का टीमों में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया था। 2022 से 2023 तक टाटा ग्रुप IPL का टाइटल स्पॉन्सर रहेगा। वीवो को टाटा ने रिप्लेस कर दिया है इंडिया और चाइना के बीच में जो टेंशन चल रही है उसकी वजह से। एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग टाटा ने 670 करोड़ रुपए दिए हैं IPL के दो नेक्स्ट सीजन के लिए। अब इसके अलावा भी कई सारे स्पॉन्सर्स होते हैं, जैसे कि official sponsors, umpire sponsors, strategic time out sponsors. अब जो एडवर्टाइजर होते हैं वो टीवी या फिर ऑनलाइन स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पर अपने एड्स को रन करवाते हैं और अभी के टाइम पर IPL सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला स्पोर्ट्स इवेंट है जिसको करोड़ों लोग देखते हैं, इसलिए ब्रांड्स काफ़ी भारी मात्रा में पे भी करते हैं इन एड्स के लिए। एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 10 सेकंड का साढ़े बारह लाख रुपए चार्ज करता है स्टार स्पोर्ट्स इन ब्रांड से। अब सोचो पूरे सीजन में ये ऐड कितनी बार दिखाए जाएंगे तो उनसे कितना रेवेन्यू जनरेट होगा। अब आते हैं थर्ड पार्ट ऑफ रेवेन्यू पर। आपने देखा होगा कि फैंस अपनी फेवरेट टीम को चीयर करने के लिए स्टेडियम में भारी संख्या में आते हैं, जिसके लिए उन्हें टिकट खरीदना पड़ता है। टिकट सेल एक और इनकम सोर्स है किसी भी IPL team के लिए। On an average local revenue से एक मैच पर लगभग चार करोड़ रुपए तक की अर्निंग होती है, जिसमें से 80 परसेंट का हिस्सा होम टीम को मिलता है जहां पर मैच हो रहा होता है। हर एक टीम को लगभग सात मैच अपने होम ग्राउंड पर खेलने होते हैं। टिकट का प्राइस टीम के ओनर्स ही डिसाइड करते हैं। बीसीसीआई और स्पॉन्सर्स को टिकट रेवेन्यू में से थोड़ा सा ही हिस्सा मिलता है और बाकी का टीमों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। लोकल रेवेन्यू में आप फूड आइटम्स, मर्चेंडाइज को भी जोड़ सकते हैं। 20 करोड़ रुपए का विनिंग प्राइस भले ही इस मॉडल के सामने काफी कम लगे, लेकिन ये विनिंग प्राइस भी टीमों के इनकम सोर्स में ही ऐड होता है। इस सक्सेसफुल Business Model के पीछे एक बहुत ही वेल एग्जीक्यूटेड स्ट्रेटजी है, जिस वजह से IPL हर साल एक बड़ा स्पोर्ट्स इवेंट बनता जा रहा है। किसी भी IPL team को खरीदने के लिए बिडिंग की जाती है और कोई भी IPL team खरीदने के लिए आपको इंडिया का कोई टॉप बिजनेसमैन होने की जरूरत नहीं है। लेट्स सपोज आपको एक IPL team खरीदनी है। अब IPL team को आप बाय कर सको उसके लिए बीसीसीआई टेंडर निकालता है। अब इस टेंडर के लिए कुछ रिक्वायरमेंट होती हैं जो आपको फिल करनी पड़ेंगी, जैसे सबसे पहले 10 लाख रुपए की नॉन रिफंडेबल फी देनी होगी, वो भी जीएसटी के साथ। इसके बाद आपको आईटीटी रिसिप्ट मिलेगी, यानी इनविटेशन टू टेंडर। और अगर आप एलिजिबल हुए किसी भी IPL team को खरीदने के लिए तो बीसीसीआई आपको बिडिंग में इन्वाइट करेगा। टीम बाय करने के बाद प्लेयर्स का ऑक्शन होता है, जिसमें प्लेयर्स खरीदने के लिए बिडिंग की जाती है और पहले ही प्लेयर्स का एक बेस प्राइस रख दिया जाता है, जिससे कोई भी टीम आपस में पहले से ही प्राइस डिसाइड न कर बैठे। ये बेस प्राइस 20 लाख से 2 करोड़ रुपए तक का हो सकता है। प्लेयर्स चाहे तो इस बेस प्राइस को घटा या फिर बढ़ा सकता है अपनी मर्जी से।